Hello everyone, welcome to Doubtnut and welcome to your IT class. तो बच्चों मेरा नाम है आकर्ष और मैं आपका कंप्यूटर एजुकेटर। तो बच्चों आज हम IT Code 402 की Part A-Employability Skills का यूनिट नंबर 4 की बात करने वाले हैं, Entrepreneurial Skills. तो बच्चों इस यूनिट से आपके टर्म 2 के एग्जाम के अंदर 3 से 4 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे और अगर आप ये यूनिट कंप्लीट करते हैं, अच्छे से समझते हैं, तो आप अपने एग्जाम के अंदर 3 से 4 मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं आराम से। ठीक है, तो चलिए इस यूनिट को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि एंटरप्रेन्योर होता क्या है और एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है। तो सबसे हम पहले बात करेंगे एंटरप्रेन्योरशिप क्या है। ठीक है, तो अगर मैं बात करूं एंटरप्रेन्योरशिप की, तो entrepreneurship is a process, is a process of developing a business plan and launching and running a business using innovation. देखिए एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब क्या है कि बिजनेस, बिजनेस, ठीक है, बिजनेस क्या है कि भाई आप व्यापार कर रहे हैं, किसी भी चीज का, किसी भी चीज का व्यापार कर रहे हैं, आप कुछ नए आइडियाज, कुछ क्रिएटिव आइडियाज या कुछ नए इनोवेशन से एक बिजनेस बना रहे हैं और आप अपने कस्टमर्स, आप कुछ प्रोडक्ट मार्केट के अंदर लॉन्च करना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं और अपने कस्टमर्स की नीड फुलफिल करना चाहते हैं और उससे प्रॉफिट बनाना चाहते हैं। तो launching a business, developing new ideas through the business, तो आप वो क्या बोलते हैं, हम उसको एंटरप्रेन्योरशिप बोलते हैं। अगर मैं बात करूं कि जैसे कि मैं एक एंटरप्रेन्योर हूं कि मैंने क्या किया, कुछ मेरे दिमाग में कोई आइडिया आया जिससे कि हम सोसाइटी के अंदर कुछ बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं और अपने कस्टमर की नीड्स को पूरा करके हम कुछ प्रॉफिट बना सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं एंटरप्रेन्योरशिप। ठीक है, तो इसके एंटरप्रेन्योर के अंदर होता क्या है, एंटरप्रेन्योर वो लोग होते हैं जो कि क्रिएटिव आइडियाज, कुछ न्यू इनोवेशन के थ्रू अपने बिजनेस को लॉन्च करते हैं, अपना बिजनेस बनाते हैं और अपने कस्टमर की नीड्स को पूरा करके उससे प्रॉफिट बनाते हैं। ठीक है, क्लियर। तो ये क्या है, लॉन्चिंग प्रोसेस क्या है कि एक बिजनेस डेवलप करना, एक नए प्लान के साथ कुछ नया बिजनेस बनाना, कुछ नया प्रोडक्ट मार्केट में बेचना और वो भी इनोवेशन और क्रिएटिव आइडियाज के साथ। ठीक है, आजकल ये एंटरप्रेन्योर वर्ड जो है बहुत सर्कुलेट कर रहा है मार्केट के अंदर, क्योंकि जो छोटे-छोटे बिजनेस है, छोटे-छोटे स्टार्टअप्स हैं, उनके अंदर जो लोग काम कर रहे हैं वो एंटरप्रेन्योर हैं, क्योंकि उन्होंने क्या किया है, उन्होंने कुछ क्रिएटिव आइडियाज या इनोवेशन के साथ एक बिजनेस बनाया है और बिजनेस के थ्रू वो क्या कर रहे हैं, लोगों तक तो अपने प्रोडक्ट को पहुंचा रहे हैं और उस बिजनेस के थ्रू क्या बना रहे हैं, प्रॉफिट बना रहे हैं। ठीक है, तो एंटरप्रेन्योर वो लोग होते हैं जो कि क्रिएटिव आइडियाज या न्यू इनोवेशन का यूज करके बिजनेस बनाते हैं और अपने प्रोडक्ट्स को मार्केट में बेचते हैं और कस्टमर की नीड्स को नीड्स को फुलफिल करते हैं और उस बिजनेस से प्रॉफिट बनाते हैं। ठीक है, तो एंटरप्रेन्योरशिप क्या हो गई, developing a business, launching and running a business, ये एंटरप्रेन्योरशिप हो गई। अब एंटरप्रेन्योरशिप की बात करते हैं तो एंटरप्रेन्योर कौन होते हैं? अब जो इस बिजनेस को बनाते हैं, जो इस बिजनेस को डेवलप करते हैं, उनको हम बोलते हैं एंटरप्रेन्योर। ठीक है, An entrepreneur is a person who tries to meet the needs of customer through new ideas or ways of clothing, doing business and makes profit in return. देखिए क्या होता है कि जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो सबसे पहले कुछ आइडियाज, कुछ न्यू क्रिएटिव आइडियाज के थ्रू अपने कस्टमर की नीड्स को फुलफिल करते हैं और उसके थ्रू क्या करते हैं, वो उससे प्रॉफिट बनाते हैं इन रिटर्न, ठीक है, बिजनेस करके। कि लेट सपोज मैं एक एंटरप्रेन्योर हूं, मेरे मेरे दिमाग में कुछ आइडिया आया यार कि एक प्रोडक्ट बनाते हैं, चलिए एक प्रोडक्ट बनाते हैं, अगर इस प्रोडक्ट को हम मार्केट में भेजेंगे तो जो हमारे कस्टमर्स हैं, जो हम जो उनको नीड हम पूरी कर रहे हैं, जिनकी हम नीड पूरी कर रहे हैं, और रिटर्न में हमें क्या मिल रहा है, प्रॉफिट मिल रहा है। तो आप बिजनेस कर रहे हैं एक स्मार्ट वे से, आप क्या कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं एक स्मार्ट तरीके से, ठीक है। तो वो लोग एंटरप्रेन्योर होते हैं। और एंटरप्रेन्योर कोई भी हो सकता है, वो आप हो सकते हैं, वो मैं हो सकता हूं कि भाई मेरे पास कोई आइडिया आया कि मुझे लगा कि अच्छा ये प्रोडक्ट मैं बनाता हूं, अगर मैं इस प्रोडक्ट को मार्केट में बेचूंगा या मार्केट में लोगों की कस्टमर की नीड को फुलफिल करूंगा तो मुझे उससे प्रॉफिट होगा इन रिटर्न और लोगों को भी प्रॉफिट होगा। तो वो लोग होते हैं एंटरप्रेन्योर, ठीक है। तो जो कि नया आइडियाज के थ्रू बिजनेस को डेवलप करते हैं और अपने कस्टमर की नीड्स को फुलफिल करते हैं। समझ आ गई होगी बात। तो ये थे एंटरप्रेन्योरशिप और एंटरप्रेन्योर, इन चीजों को आपको याद रखना है। क्लियर? चलिए तो अब हम बात करेंगे एंटरप्रेन्योर एंड सोसाइटी। जो एंटरप्रेन्योरशिप है, अगर मैं, मैं बात करें एंटरप्रेन्योरशिप की, उसकी सोसाइटी पे क्या इफेक्ट है, उनका सोसाइटी पे क्या इफेक्ट है। तो यहां कुछ पॉइंट्स हैं, उनको डिस्कस करते हैं। Entrepreneurs run their businesses in market. The market has people who buys product and service and people who sell them also. देखिए क्या होता है कि भाई एंटरप्रेन्योर है क्या, जो अपने बिजनेस को रन करते हैं मार्केट के अंदर, और market people has who buy the product and service and people who sell them also. देखिए क्या होता है कि जब एंटरप्रेन्योर लोग जो होते हैं मार्केट के अंदर कुछ बिजनेस बनाया, उन्होंने कोई प्रोडक्ट बनाया, तो वो अपने प्रोडक्ट को मार्केट में बेचते हैं, लोग उनकी सर्विस को लेते हैं और खरीदते हैं, ठीक है, लोग खरीदते हैं। कि लेट सपोज मैंने कोई प्रोडक्ट बनाया, ठीक है, अब वो प्रोडक्ट कुछ क्रिएटिव आइडियाज, कुछ इनोवेशन के थ्रू बनाया, अब उस प्रोडक्ट को मुझे बेचना भी है मार्केट में, तभी तो लोगों तक पहुंचेगा। तो मैंने उस प्रोडक्ट की मार्केटिंग करी, उसको बेचना चालू किया मार्केट के अंदर, लोगों ने खरीदना चालू किया और मुझे प्रॉफिट होने लगा धीरे धीरे, ठीक है। तो एंटरप्रेन्योर हमेशा अपने बिजनेस को न्यू आइडियाज और क्रिएटिव इनोवेशन के साथ ही रन करते हैं कि जिससे कि वो अपने कस्टमर्स की नीड फुलफिल कर सके, ठीक है। और एंटरप्रेन्योर होते क्या है कि भाई कस्टमर को सर्विस प्रोवाइड करना। अगर मैं एग्जांपल लूं जैसे कि ओला, ओला तो ओला क्या है, ओला एक हमारी कैब सर्विस है जो कि आपके कस्टमर की नीड फुलफिल कर रही है, क्योंकि भाई क्या है, घर बैठे बैठे आपके पास गाड़ी आ रही है, आप कहीं भी ट्रैवल कर पा रहे हैं, आपके साथ घर के पास व्हीकल आ जा रहा है, तो आपकी क्या नीड फुलफिल हो रही है। जो आपको थोड़ी सी दिक्कतें हो रही थी आपको वो दिक्कतें सॉल्व हो रही हैं। तो एंटरप्रेन्योर्स आपकी प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करते हैं, सोसाइटी को बेनिफिट भी करते हैं वो। तो इससे क्या हो रहा है, जब कुछ आइडिया आया बिजनेस का इनोवेशन के साथ क्रिएटिव आइडियाज के थ्रू, तो क्या हुआ इससे कि हमारी जो सोसाइटी थी उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स थी वो सॉल्व हो गई, ठीक है।
सॉल्व हो गई और उसके थ्रू एंटरप्रेन्योर्स ने क्या बनाया, थोड़ा सा बिजनेस बढ़ाया, थोड़ा सा प्रॉफिट कमाया। ठीक है। Now when people are buying and selling from each other, it is a helpful for everyone because everyone involves make money. देखिए एंटरप्रेन्योर जो होते हैं वो हमेशा ये बात को ध्यान रखते हैं कि जब भी वो कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है भाई, मान लीजिए मैंने कोई एक प्रोडक्ट बनाया, अब उस प्रोडक्ट की डिमांड मार्केट में बढ़ने लगी तो लोगों ने उसको खरीदना चालू किया। अब जो लोग उसको खरीद रहे हैं, जो उसको बेच रहे हैं, तो इस प्रोसेस के अंदर सब लोग मनी बना रहे हैं, सब लोग मनी बना रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, सोसाइटी के अंदर कुछ चीजें अफेक्ट हो रही हैं, सब पैसा कमा रहे हैं, तो सोसाइटी में बेनिफिट तो आ ही रहा है कहीं ना कहीं। तो एंटरप्रेन्योर्स ये चीज़ को बहुत ध्यान रखते हैं कि भाई जब आप कोई नया बिजनेस लॉन्च करते हैं कुछ नए आइडियाज़ या क्रिएटिव आइडियाज़ के साथ, तो वो पूरे सोसाइटी को अफेक्ट करता है, क्योंकि आपने कुछ नया बिजनेस बनाया, कुछ नया प्रोडक्ट बनाया, उसके थ्रू लोग उसको खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, तो वो सब जितने इस प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व है वो सब मनी बनाएंगे, वो सब पैसा कमाएंगे, वो सब प्रॉफिट मेक करेंगे। ठीक है, तो ये बात है एंटरप्रेन्योर की सोसाइटी पे। ठीक है, this is how entrepreneurs help in growing the area and society they live in. बिल्कुल सही बात है कि जब आप क्या कर रहे हैं, आप कोई प्रॉब्लम या कोई प्रोडक्ट बनाया जिससे कि लोग उसको बेच रहे हैं, उससे मनी बेक कर रहे हैं, तो सबसे बड़ी बात है कि आप प्रॉब्लम सॉल्विंग कर रहे हैं, आप ग्रो कर रहे हैं लोगों को, लोग उससे प्रॉफिट बना रहे हैं, लोग पैसा कमा रहे हैं, तो सोसाइटी में भी इफेक्ट पड़ रहा है। तो जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो ये बात सोचते हैं कि जब भी वो कुछ ऐसा कुछ करें क्रिएटिव आइडिया, इनोवेटिव साथ, कि जिसके थ्रू सोसाइटी भी चेंज हो सके, तो वो एंटरप्रेन्योर होते हैं जो कि अपने बिजनेस आइडियाज के थ्रू सोसाइटी को भी चेंज करने की ताकत रखते हैं। ठीक है, अगर ओला देखिए तो ओला ने कितनी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व करी है लोगों की। तो वो क्या है, एक ऐसा एंटर, एक ऐसा स्टार्टअप था पहले, एक ऐसा बिजनेस था जिसके थ्रू बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हुई, बहुत सारे लोगों को वर्क मिला काम करने के लिए, जिससे लोगों ने पैसा कमाना चालू किया। तो जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो सोसाइटी को भी अफेक्ट करते हैं, उनके थ्रू सोसाइटी भी ग्रो करती है, लोग जो उनके साथ काम करते हैं वो भी ग्रो करते हैं। ठीक है, तो ओवरऑल एंटरप्रेन्योर्स ये बात ध्यान रखते हैं या ये चीजों का ध्यान रखते हैं कि उनके साथ साथ सोसाइटी भी ग्रो हो, लोगों की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो और उनके कस्टमर की नीड भी बनी रहे। ठीक है, उनकी नीड भी पूरी होती रहे। ठीक है, तो आई थिंक ये बात आपको क्लियर होगी। चलिए आगे चलते हैं। आगे हम बात करते हैं कि what do entrepreneurs do when they run their business, कि भाई जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो क्या करते हैं जब वो अपना बिजनेस रन करते हैं, जब वो बिजनेस स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहली बात तो क्या होती है किसी भी बिजनेस की कि फुलफिल कस्टमर नीड्स। तो भाई आपको कस्टमर की नीड तो फुलफिल करनी पड़ेगी। मान लीजिए मैंने कुछ प्रोडक्ट बनाया, अब कस्टमर की डिमांड मार्केट में बढ़ रही है उस प्रोडक्ट की, तो मुझे कस्टमर की नीड फुलफिल करनी पड़ेगी, कस्टमर की जो डिमांड है वो पूरी करनी पड़ेगी। जब आप एंटरप्रेन्योर बनते हैं और जब आप बिजनेस रन करते हैं तो ये सबसे पहला फैक्टर होता है कि फुलफिल कस्टमर नीड। अगर आप कस्टमर की नीड फुलफिल नहीं कर पाएंगे तो आप बिजनेस रन नहीं कर पाएंगे, आप एंटरप्रेन्योर नहीं बन सकते। तो एंटरप्रेन्योर ये सारी चीजों को ध्यान रखते हैं।
Fulfil customer needs. Demand means product और सर्विस दैट पीपल वांट, कि भैया जो भी आपका प्रोडक्ट है उसकी डिमांड और सर्विस लोगों को चाहिए, लोगों तक चाहिए, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है। Entrepreneurs find out the what people want and then they use their creative to come up with a business idea will demand meet that demand. तो एंटरप्रेन्योर क्या करते हैं कि देखते हैं कि सोसाइटी में किस चीज की नीड है, किस चीज का मांग है, डिमांड है, तो वो क्या करते हैं, अपने क्रिएटिव आइडियाज के थ्रू एक बिजनेस बनाते हैं और बिजनेस के साथ आते हैं और उस बिजनेस को रन करते हैं लोगों की डिमांड पूरी करने के लिए, क्योंकि इनोवेशन के थ्रू ही आप लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। और वो एंटरप्रेन्योर क्या करते हैं, अपने क्रिएटिव आइडियाज के थ्रू कुछ नया इन्वेंट करते हैं जिससे कि वो कस्टमर की डिमांड्स को फुलफिल करते हैं और उसके थ्रू कुछ प्रॉफिट बना लेते हैं वो, ठीक है। <clears throat> चलिए यहां पे क्या लिखा है, use local materials. Use local materials का मतलब क्या है कि entrepreneur use the material people available around them to make product low cost. देखिए जब कोई भी बिजनेस होता है तो एंटरप्रेन्योर्स को यह बात ध्यान रखते हैं कि वो लोकल मटेरियल्स का यूज करते हैं जो कि उनके अराउंड होता है, जो उनके सराउंडिंग में मटेरियल अवेलेबल होता है, क्योंकि वो क्या कर सके कि जब भी कुछ बनाए तो लो कॉस्ट में मेकिंग कर सके। अगर प्रोडक्ट लो कॉस्ट में बनेगा, ठीक है, प्रोडक्ट लो कॉस्ट में बनेगा तो मार्केट में सस्ते सही रेट में आएगा। अगर जब प्रोडक्ट हाई कॉस्ट में बनेगा तो हाई बिकेगा मार्केट के अंदर। तो एंटरप्रेन्योर ये बात का ध्यान रखते हैं कि वो क्या करते हैं, लोकल मटेरियल्स का यूज करते हैं। एंटरप्रेन्योर, ठीक है, entrepreneur use the material and people available around them to make product at low cost. बिल्कुल सही बात है कि मान लीजिए मैंने क्या किया, मैंने एक, एक फैक्ट्री सेटअप करी या मैंने एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेटअप करी, मैंने अपना एक नया बिजनेस स्टार्ट किया, तो मैं क्या करूंगा, जो भी लोग उसमें काम कर रहे होंगे तो मैं ये सोचूंगा जो लोग उसमें काम कर रहे हैं वो अगल बगल लोकल के पीपल होना चाहिए। अगर मैं बाहर से लाऊंगा तो मेरी कॉस्टिंग बढ़ेगी, लेबर की कॉस्टिंग बढ़ेगी, तो मैं ये सोचूंगा कि भाई जो मेरे जहां मैंने मैन्युफैक्चरिंग सेटअप की है तो उसी में उस इंडस्ट्री उस एरिया के अराउंड जितने लोग रहते हैं उसमें वो लोग काम करें, तो जिसकी वजह से जो मेरी कॉस्टिंग है वो कम हो जाए। तो एंटरप्रेन्योर इस चीज का ध्यान रखते हैं कि वो लोकल मटेरियल्स का बड़ा यूज करते हैं, ठीक है, जब अपना बिजनेस रन करते हैं। और तीसरा पॉइंट है हेल्प सोसाइटी। बिल्कुल एंटरप्रेन्योर सोसाइटी की हेल्प करने अपने आइडियाज के थ्रू सोसाइटी के अंदर रेवोल्यूशन लाते हैं, हेल्प करते हैं अदर्स की, जिससे कि सारे लोग ग्रो हो सके, सोसाइटी के अंदर जो उनके साथ रह रहे हैं वो सब ग्रो हो सके। एंटरप्रेन्योर भी इस बात का भी ध्यान रखते हैं जब वो बिजनेस रन करते हैं, ठीक है। Entrepreneurs have positive relationship with society. बिल्कुल एंटरप्रेन्योर्स का हमेशा जो रिलेशनशिप विद सोसाइटी होता है वो पॉजिटिव होता है। वो ये चीज सोच के चलते हैं कि जब सोसाइटी ग्रो करेगी, ठीक है, जब वो ग्रो करेंगे तो उनके साथ सोसाइटी भी ग्रो करनी चाहिए। They make profits through the activities and benefit the society. और वो अपने बिजनेस के थ्रू प्रॉफिट तो बनाते हैं और सोसाइटी को भी बेनिफिट पहुंचाते हैं, ठीक है।
Entrepreneur creates job, the most important point कि एंटरप्रेन्योर जो होते हैं वो जॉब्स क्रिएट करते हैं मार्केट के अंदर। वो जब भी कुछ ऐसा कुछ बिजनेस लॉन्च करते हैं तो जिसके थ्रू जॉब्स क्रिएट होती हैं, तो एंटरप्रेन्योर ये चीज करते हैं कि वो जॉब्स को क्रिएट करते हैं मार्केट के अंदर, और जब लोगों को जॉब मिलती है तो लोग साथ साथ ग्रो होते हैं, हमारी सोसाइटी भी ग्रो होती है। With the growth of business the entrepreneur look for more people to help them. बिल्कुल, जब आपका बिजनेस बढ़ेगा तो आपको लोग भी चाहिए होंगे, ज्यादा लोग चाहिए होंगे कि जिससे कि आपका बिजनेस और आगे बढ़े, ठीक है, तो लोग लेबर ज्यादा चाहिए होगी, तो एंटरप्रेन्योर क्या करते हैं, इससे अपने आप जॉब क्रिएट हो जाएगी। जब भाई आपका प्रोडक्ट ज्यादा बिकेगा मार्केट में, ज्यादा डिमांड हो जाएगी, तो लोग भी आपको ज्यादा चाहिए होंगे काम करने के लिए, तो इससे क्या होगी, ऑटोमेटिकली जो होगी मार्केट के अंदर आपकी जॉब्स क्रिएट होने लगेंगी, तो लोग आपके साथ काम करने लगेंगे। They buy more material and from more people, also hire more people to work. बिल्कुल, जो क्या करेंगे कि मार्केट के अंदर लोगों से और सामान खरीदेंगे, मटेरियल खरीदेंगे और लोगों को जॉब भी देंगे अपनी कंपनी के अंदर, अपने बिजनेस के अंदर, कि लोग ग्रो कर सके, ठीक है। तो एंटरप्रेन्योर ये चीजों का ध्यान जरूर रखते हैं जब वो बिजनेस रन करते हैं। नीड, वांट एंड डिमांड, ये तीनों चीजें आप एक एंटरप्रेन्योर के अंदर होनी चाहिए कि उसको समझ में आनी चाहिए कि कस्टमर की डिमांड क्या है, क्या कस्टमर को चाहिए और उसकी डिमांड्स पूरी होनी चाहिए। ये तीन फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है एंटरप्रेन्योर के लिए जब वो बिजनेस को रन करते हैं। नीड क्या है, वांट क्या चाहता है, जरूरत क्या है उसकी, क्या चाहता है और उसको मिल क्या रहा है, ठीक है। तो ये तीन चीजें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो आई होप ये पॉइंट्स आपको क्लियर होंगे और ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। आगे हम बात करते हैं एक स्टोरी, एक स्टोरी है यहाँ पे प्रताप वेजिटेबल सेलर की। देखिए स्टोरी क्या है कि प्रताप एक वेजिटेबल सेलर था बच्चों, ठीक है। देखिए वो क्या करता था, सब्जियां बेचता था, ठीक, बट वो सब्जियां बेचता था उसकी, और उसको वेल नोन था कि भाई वो मार्केट के अंदर फ्रेश वेजिटेबल्स बेचता है। बट क्या होता था समर में क्या होता था, उसकी सब्जियां खराब होने लगती थी। तो वो क्या किया उसने, कुछ सोच, उसने खराब सब्जियां भी बेचना चालू करी। उसने क्या किया, खराब सब्जियां भी बेचना चालू करी। तो जिससे क्या हुआ उसके कि उसके निगेटिव रिव्यूज आने लगे, ठीक है, निगेटिव रिव्यूज आने लगे। बट निगेटिव रिव्यूज की वजह से क्या हुआ, उसका बिजनेस डाउन होने लगा। बट उसने एक आइडिया उसके पास आया कि वो क्या करे कि भाई उसने कहा कि उसकी सब्जियां जो खराब हो रही हैं वो क्या कर सके, ऑनलाइन डिलीवरी करना चालू किया। उसने क्या करना चालू किया, ऑनलाइन डिलीवरी करना चालू किया। लोगों को ऑनलाइन के थ्रू सब्जियां और जो वेजिटेबल्स वो बुक करने लगे। तो उससे क्या हुआ, उसके वेजिटेबल्स बचने लगे, जो खराब होने से हो रहे थे वो खराब होने से बच गए। तो क्या किया प्रताप ने, एक दिमाग लगाया, ठीक है, एक आइडिया क्रिएट किया, एक इनोवेशन आइडिया क्रिएट किया जिससे कि उसका बिजनेस ग्रो हो जाए और कस्टमर की डिमांड्स भी पूरी हो जाए। तो प्रताप जो हुआ वो हमारा क्या हुआ, एक एंटरप्रेन्योर हुआ, क्योंकि उसने क्या किया, एक इनोवेशन के थ्रू, एक क्रिएटिव आइडिया के थ्रू कस्टमर की डिमांड भी पूरी करी और अपने बिजनेस को भी ग्रो किया।
ठीक है, और अपने बिजनेस को डाउन जाने से बचाया। क्लियर है? तो ये वेजिटेबल प्रताप वेजिटेबल सेलर की कहानी है। इससे आप समझ सकते हैं कि एक स्टोरी क्या है, एक एंटरप्रेन्योर की स्टोरी है। तो एंटरप्रेन्योर कोई भी बन सकता है, कोई भी बन सकता है, बस आपको क्या करना है, बिजनेस के आपको क्रिएटिव आइडियाज के थ्रू, इनोवेशन आइडियाज के थ्रू लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, अपने बिजनेस को ग्रो करना है और सोसाइटी को बेनिफिट देना। <coughs> ठीक है, तो यहां पे अगर आप स्टोरी पढ़ेंगे तो बहुत ही सिंपल स्टोरी है कि Pratap was a vegetable seller in Agra. He was well known in the market for the always selling fresh vegetable. क्योंकि प्रताप क्या था कि उसको जानते थे लोग कि वो फ्रेश वेजिटेबल देता है। ठीक है, he used to wake up every morning at 3 AM, वो 3 बजे सुबह उठ जाता था to get there. However during summers a lot of his left over vegetables used to get wasted, क्योंकि समर्स में क्या होता था, उसकी ज्यादातर वेजिटेबल्स वेस्ट हो जाती थी एंड ऑफ द डे। ठीक है, to stop this wastage he started selling this stale vegetables. उसने क्या किया, ये वेस्टेज को बचने के लिए उसने क्या किया, उसने बासी सब्जियां बेचना चालू किया। This earned him the bad name in the market and people stopped going to his shop. बिल्कुल सही बात है कि जब आप खराब मटेरियल प्रोडक्ट बेचोगे तो आपकी शॉप पे कोई नहीं आएगा, आपसे कोई भी सामान नहीं लेगा, तो उसको लॉस होने लगा, उसकी बैड इमेज बनने लगी मार्केट के अंदर। Pratap then came up with an idea. ये बात देखिए, प्रताप के पास एक आइडिया आया, वेजिटेबल्स होम डिलीवरी सर्विस। उसके पास आइडिया है कि वो अपनी वेजिटेबल्स को क्या करने लगे, होम डिलीवरी करने लगे। People could order the type and quantity of vegetables they wanted day before. तो उसने क्या आइडिया लगाया कि जो लोगों को वेजिटेबल्स चाहिए वो और कितनी क्वांटिटी चाहिए वो उसको एक दिन पहले बता दे कि भैया जैसे आज मुझे वेजिटेबल चाहिए तो मैं कल बता दूं उसको प्रताप को कि भाई मुझे ये वेजिटेबल और इतनी क्वांटिटी में चाहिए, तो जिसकी वजह से वो होम डिलीवरी ने स्टार्ट किया। Pratap would buy exactly that much from the wholesale market and deliver it to fresh to their houses. बिल्कुल कि भाई प्रताप ने देखा कि जब मेरे पास कस्टमर ने कहा कि इतनी क्वांटिटी चाहिए और इतनी वेजिटेबल्स इस नाम की चाहिए, तो प्रताप ने क्या किया कि उतनी ही वेजिटेबल्स वो होलसेल से खरीदने लगा। ठीक है, कि जितना डिमांड मार्केट में है, जितनी डिमांड मार्केट में है उतना ही माल खरीद रहा है, वो उतना ही माल खरीद रहा है। Now his customers do not have to go through the inconvenience of the commuting to the market and thus can have the vegetables delivered at their doorstep. तो all they have to do is call Pratap and mobile phone and place order. बिल्कुल कि प्रताप ने क्या किया कि भाई कस्टमर को आने की जरूरत नहीं है उसके पास, उसकी वेजिटेबल जो जितनी उन्होंने बुक करी थी वो घर तक पहुंच जाएगी, उसके उसके घर तक पहुंच जाएगी। ठीक है, कस्टमर के बस उसको क्या करना है कि कस्टमर प्रताप को फोन करके क्या करना है बेटा, <clears throat> फोन करना है और वेजिटेबल्स अपनी क्या कर देनी है, बुक कर देनी है, ठीक है। तो एंटरप्रेन्योर ये लोग होते हैं जो कि एक नए आइडियाज के साथ आते हैं और एक नया बिजनेस लॉन्च करते हैं। तो देखिए प्रताप ने क्या किया कि प्रताप की क्वालिटीज क्या थी, उसने आइडिया लगा लिया, दिमाग, एक नया क्रिएटिव आइडिया बनाया कि उसका जो वेस्टेज था, जो उसका बिजनेस डाउन जा रहा था, उसने उस बिजनेस को रेस करना चालू किया, ठीक है। उसकी इमेज वापस हो जाएगी मार्केट में सही से कि प्रताप फ्रेश वेजिटेबल देता है। तो एंटरप्रेन्योर ये लोग होते हैं और एंटरप्रेन्योर कोई भी बन सकता है, ठीक है। तो, तो स्टोरी थी प्रताप वेजिटेबल सेलर की। नाउ अब आगे चलते हैं। अब सबसे मेन पॉइंट ये है, ये एग्जाम्स के अंदर पूछा जा सकता है qualities and function of entrepreneur, कि क्वालिटीज और फंक्शन क्या है। तो देखिए यहाँ पे क्वालिटीज डिस्कस करेंगे सबसे पहले हम, ठीक है। Qualities of entrepreneur, you must believe in yourself, you should be confident, take business decision. Entrepreneur के अंदर क्या होता है कि एंटरप्रेन्योर वो लोग होने चाहिए, उनके अंदर ये क्वालिटीज होती हैं कि वो उनको अपने आप में बिलीव होता है और वो हमेशा डिसीजन लेने के लिए रेडी होते हैं, वो अपने डिसीजंस लेने के लिए रेडी होते हैं बिजनेस के अंदर। तो ये क्वालिटीज होती हैं, ठीक है। तो एंटरप्रेन्योर हमेशा कॉन्फिडेंट होंगे और वो अपने बिजनेस के अंदर डिसीजन लेने के लिए हमेशा रेडी रहते हैं, ठीक है। ओ <clears throat> ठीक, क्लियर। तो ओ यहां पे लिखा है running my business is difficult but I am patient because I know success will come soon. और एंटरप्रेन्योर के अंदर बेटा पेशेंस नाम की चीज भी होती है कि ऐसा नहीं होता कि आज बिजनेस बनाया तो कल, कल आपको प्रॉफिट आने लगेगा, ऐसा नहीं है। प्रॉफिट कुछ दिन बाद आता है। तो एंटरप्रेन्योर के अंदर ये क्वालिटीज होती है कि वो पेशेंट होते हैं, उन वो पेशेंस रखते हैं कि उनका बिजनेस धीरे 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 ग्रो होगा, ठीक है, और आगे चल के उनका बिजनेस अच्छा रन करेगा। तो एंटरप्रेन्योर के अंदर ये भी क्वालिटी होती है, वो पेशेंस रख के बिजनेस करते हैं मार्केट के अंदर, ठीक। Oh that idea did not work but they it's okay, keep trying new ideas. और एंटरप्रेन्योर की एक और क्वालिटी से कीप ट्राइंग न्यू आइडियाज। मान लीजिए आपने कोई आइडिया लिया, वो आइडिया वर्क नहीं किया, बट आप ऐसा नहीं कि डिमोटिवेट हो जाएंगे, नहीं, डिमोटिवेट नहीं होते एंटरप्रेन्योर, वो फिर एक नए आइडिया के साथ मार्केट के अंदर आते हैं। अगर वो भी आइडिया वर्क नहीं करता है तो again and again they are trying to pitch a new idea, वो हमेशा एक नए आइडिया को पिच करने की कोशिश करते हैं। तो ये क्वालिटीज है, ठीक है, कीप ट्राइंग वाली क्वालिटीज उनके अंदर है, कीप ट्राइंग दी आइडियाज, नए नए आइडियाज, क्रिएटिव आइडियाज, इनोवेशन करते रहते हैं, ठीक है, और पेशेंस भी रखते हैं। I had a creative and different solutions, solution to the problem, that is why I am successful. और उनके पास हर प्रॉब्लम के लिए एक सॉल्यूशन जरूर होता है। वो एक कोई प्रॉब्लम रेज हुई तो उसको सॉल्व जरूर करेंगे, उसके लिए कुछ नया सॉल्यूशन बनाते हैं। कोई सिचुएशंस अगर उनके बिजनेस में खराब हो रही है तो उसको टैकल करते हैं उस सॉल्यूशन के थ्रू, ठीक है, और सॉल्यूशन टैकल करने के बाद वो जरूर सक्सेसफुल होते हैं। तो ये क्वालिटीज एक एंटरप्रेन्योर के अंदर होनी चाहिए कि वो पेशेंट होना चाहिए, वो डिसीजन मेकर होना चाहिए, और वो keep trying the new ideas और सॉल्यूशन से प्रॉब्लम क्रिएटिव आइडियाज लेके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहिए। तो ये क्वालिटीज पूछी जा सकती है एग्जाम के अंदर, तो सिंपल क्वालिटीज है, आप लिख सकते हैं।
ठीक है, अब बात करते हैं फंक्शंस की। फंक्शंस क्या है, एंटरप्रेन्योर क्या क्या करते हैं, फंक्शंस क्या है, डिसीजन मेकिंग। भाई एंटरप्रेन्योर हमेशा डिसीजन मेक करते हैं हर दिन, क्योंकि जो एंटरप्रेन्योर बिजनेस रन करता है उसको हर दिन कुछ ना कुछ डिसीजन मेक करना पड़ता है अपने बिजनेस के लिए। An entrepreneur makes a decision every day, वो हमेशा हर दिन डिसीजन करते हैं। This include what to produce और sell, how much and where to sell. क्योंकि भाई देखिए, आपने कोई प्रोडक्ट बनाया है, आपको पता है कि आपके मार्केट की डिमांड क्या है, क्या बेचना है, कितना बेचना है और कहाँ बेचना है, वो डिसीजन मेकिंग का काम है। कि माने कोई, मैंने कोई प्रोडक्ट बनाया तो कितना बनाना है, कितना बेचना है, कहाँ बेचना है, किसको बेचना है, तो डिसीजन मेकिंग का काम है। तो एंटरप्रेन्योर हमेशा डिसीजन मेकिंग करते हैं, हर दिन उनको डिसीजन मेकिंग करना होता है। तो ये फंक्शन है पहला एंटरप्रेन्योर का। मैनेजिंग द बिजनेस, वो बिजनेस मैनेज करते हैं। तो entrepreneur plans the future of his और होर और बिजनेस। तो बिल्कुल बात है कि जो एंटरप्रेन्योर होते हैं वो प्लान करते हैं अपने बिजनेस को फ्यूचर के लिए कि कैसे उनका बिजनेस ग्रो करेगा आगे चल के। He or she arrange the raw materials, hire people for work and tells the everyone what to do. They also check if the planning is being followed. तो एंटरप्रेन्योर ये भी करते हैं कि वो मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का काम करते हैं, पूरे बिजनेस का मैनेजमेंट का काम करते हैं कि उनको कितनी रिक्वायरमेंट है, कितना रॉ मटेरियल चाहिए, कितने लोग चाहिए काम के लिए, ठीक है। और वो पूरे मैनेजमेंट को, जो वर्क ऑफ फ्लो है कंपनी का, जो बिजनेस का, वो भी चेक करते हैं कि सही से हमारा बिजनेस चल रहा है, मैनेज करते हैं वो, ठीक है, कि बिजनेस रन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो मैनेजिंग भी उनका एक फंक्शन है। Divide the income, divide income, the entrepreneur divide the business money to many groups. बिल्कुल कि भाई वो क्या करते हैं, जो इनकम्स है, जो इनकम आती है उससे उसको डिवाइड करते हैं, डिवाइड करते हैं कि भाई इतना पैसा जाएगा रॉ मटेरियल लेने में, इतना पैसा जाएगा ये खरीदने में, इतना पैसा जाएगा इसके लिए, इतना पैसा जाएगा इसके लिए। तो वो जो इनकम है उसको भी डिवाइड करते हैं कि कितना कितना पैसा किस चीज के लिए लगेगा। He she spend the money to buy material, pays a rent of the building and salaries people. बिल्कुल, जब आप कोई भी बिजनेस रन करेंगे तो उसमें लोग काम करेंगे, उस जगह का भी रेंट देना पड़ेगा। तो एंटरप्रेन्योर इनकम को भी डिवाइड करते हैं कि ये इनकम रेंट पे जाएगी, ये इनकम लोगों की सैलरी पे जाएगी, इस इनकम के थ्रू हम रॉ मटेरियल खरीदेंगे, इस इनकम के थ्रू हम मार्केटिंग करेंगे, ठीक है। तो ये सारी जो इनकम होती है उसको भी वो डिवाइड करते हैं कि कितना पैसा कहां पे लगेगा। टेकिंग रिस्क, बिल्कुल उनका एक फंक्शन, मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है रिस्क। बिना रिस्क के कोई बिजनेस या कोई एंटरप्रेन्योर नहीं बनता है, तो रिस्क लेना पड़ता है एंटरप्रेन्योर्स को। तो risk is the chance of something going wrong. बिल्कुल हो सकता है कि आपने कोई नया आइडिया पिच किया, वो गलत हो गया, तो आपने रिस्क लिया था, आपने रिस्क लिया था। तो ये एंटरप्रेन्योर के फंक्शंस हैं, ठीक है, वो रिस्क भी लेते हैं। And entrepreneur takes a risk against fires, lost item and theft. बिल्कुल कि भाई उनके क्या हो सकते हैं, वो रिस्क लेते हैं कि कोई आइट कुछ भी बिजनेस को रन करने के लिए क्या ले सकते हैं, वो रिस्क लेते हैं, ठीक है।
Create a new method, idea और प्रोडक्ट। बिल्कुल ये भी फंक्शन है कि वो नया आइडिया, नया प्रोडक्ट और नया मेथड के थ्रू बिजनेस को रन करते हैं। An entrepreneur is always trying a new things. वो हमेशा नई चीजों को, हमेशा न्यू न्यू आइडियाज के साथ चीजों से एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं कि चलिए ये एक्सपेरिमेंट करते हैं, ये कुछ नया आइडिया लेके आते हैं, इससे कस्टमर की डिमांड पूरी करते हैं। तो हमेशा न्यू आइडियाज उनके पास रहते हैं, क्रिएटिव और इनोवेटिव आइडियाज हमेशा उनके पास रहते हैं और नई चीजें हमेशा वो ट्राई करते रहते हैं। शी और he does this increase their importance and income. बिल्कुल, जब आप मार्केट के अंदर जब बिजनेस रन करते हैं तो आपको नए आइडियाज के साथ आना पड़ता है। अगर आप नए आइडियाज के साथ आएंगे तो मे भी हो सकता है कि आपका बिजनेस ग्रो करना चालू करे, आप प्रॉफिट कमाना चालू करें। तो नए आइडियाज का हमेशा ध्यान रखते हैं हमारे एंटरप्रेन्योर। तो ये फंक्शंस थे, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो आप इनको रिमेंबर रख सकते हैं और अपने एग्जाम के अंदर अच्छा आसानी से लिख सकते हैं। सरल लैंग्वेज है यहाँ पे, क्लियर। चलिए अब आगे चलते हैं, स्टोरी समझते हैं। Zafar, Zafar, the story of Zafar. Oops, I made a mistake but it was my decision, so I take responsibilities for it, I will work to make it better. देखिए एंटरप्रेन्योर क्या होते हैं, उन्होंने कोई रिस्क लिया, मान लीजिए वो रिस्क गलत हो गया, तो वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेते हैं, वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेते हैं कि ये मेरा डिसीजन था, मेरी वजह से गलत हुआ, तो इसको मैं ही ठीक करूंगा। तो एंटरप्रेन्योर के अंदर डिसीजन मेकिंग और रिस्क लेने के होता है, ठीक है। तो ये स्टोरी है जफर की। वो एक एंटरप्रेन्योर है जो कि उसने कुछ डिसीजन बनाया था और उस डिसीजन में रिस्क था, तो कुछ खराब हो गया, बट उस रिस्क के बाद जो हुआ उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उसने ली कि मैं रिस्पॉन्सिबल हूं उस चीज के लिए और मैं इसको सही करूंगा, ठीक है। I take decision after thinking about whether they are good और बैड माई बिजनेस। बिल्कुल, जब आप कोई भी आइडिया सोचते हैं, जब कोई भी आइडिया आप डिसीजन लेते हैं, तो आप ये सोचते हैं कि क्या ये आइडिया मेरे बिजनेस के लिए अच्छा होगा या बैड होगा, ठीक है, अच्छा होगा या बैड होगा। I am working so many hours Sunday also, but I work hard because it's is good for the company. और एंटरप्रेन्योर जो होते हैं वो हार्ड वर्कर होते हैं, क्योंकि वो अपनी कंपनी को ग्रो करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं, बहुत ही ज़्यादा वो हर दिन काम करते हैं एंटरप्रेन्योर्स, ठीक है, हर दिन काम करते हैं। जफर जैसा हमारा एंटरप्रेन्योर है तो वो हर दिन काम कर रहा है, डेली काम कर रहा है, हार्ड वर्क कर रहा है अपने कंपनी को, अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए। Sometimes I have so many problems but I don't give up, I stay positive because everything will be fine. तो एंटरप्रेन्योर हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ काम करते हैं कि कुछ भी हो सकता है कि उनके बिजनेस में रिस्क में जा सकता है, बिजनेस डाउन हो सकता है, ठीक है, प्रॉफिट नहीं बनेगा उनका, बट वो कभी गिव अप नहीं करते, वो कभी गिव अप नहीं करते, वो हमेशा पॉजिटिव रहते हैं अपने बिजनेस को लेके कि समडे एक ऐसा दिन आएगा जबकि वो सब कुछ चीजें सही हो जाएंगी और वो प्रॉफिट बनाना चालू कर देंगे, ठीक है। तो ये थे functions and qualities of entrepreneur. तो इनको याद रखना, इनसे हाई चांसेस है एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आने के लिए।
क्लियर? नाउ अब हम बात करते हैं कुछ मिथ है एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में कि एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में क्या मिथ है। मिथ का मतलब फॉल्स बिलीफ है। मिथ का मतलब क्या है? फॉल्स बिलीफ। <clears throat> फॉल्स बिलीफ, ठीक है, कि भाई एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में कुछ फॉल्स बिलीफ है, चलिए उसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहला क्या है, misconception is that every business idea need to be unique और स्पेशल। कि यहाँ भी एक मिसकंसेप्शन है कि भाई हर बिजनेस का एक आइडिया जो होना चाहिए यूनिक और स्पेशल होना चाहिए, ऐसा मिसकंसेप्शन है। नहीं, ऐसा नहीं है कि भाई दुनिया में तो बहुत सारे बिजनेस रन कर रहे हैं, मान लीजिए अगर एक बिजनेस है उसके कई मल्टीपल बिजनेसेस हैं अलग अलग कंपनी के नाम से, तो ऐसा नहीं है कि हमेशा आइडिया स्पेशल और यूनिक होना चाहिए बिजनेस को रन करने के लिए। ऐसा नहीं है कि बिजनेस के रन करने के लिए हमेशा हर बिजनेस यूनिक होगा, ऐसा नहीं है कि बहुत सारी कंपनियां फूड सेक्टर के अंदर भी काम कर रही हैं, बहुत सारी कंपनियां ऑटोमोबाइल के अंदर भी काम कर रही हैं, तो ऐसा नहीं कि हर कंपनी के पास यूनिक आइडिया होना चाहिए। ये मिसकंसेप्शन है, ठीक है, बिजनेस को लेके। तो ये मिसकंसेप्शन एग्जाम्स के अंदर पूछे जा सकते हैं कि क्या मिसकंसेप्शन है। तो misconception is that every business idea need to be unique और स्पेशल, ऐसा नहीं है, जरूरी नहीं है कि हमेशा जो बिजनेस हो उसका आइडिया और यूनिक होना चाहिए और स्पेशल होना चाहिए। क्लियर? दूसरा पॉइंट क्या है कि misconception we have that person need a lot of money to start a business. बिल्कुल यहाँ एक मिसकंसेप्शन है कि भाई पर्सन को बहुत सारा पैसा चाहिए होता है, लाखों में करोड़ों में पैसा चाहिए होता है बिजनेस रन करने के लिए। नहीं, बिजनेस रन करने के लिए कुछ छोटा अमाउंट से भी आप बिजनेस रन कर सकते हैं। अगर आपके पास क्रिएटिव या इनोवेटिव आइडियाज हैं तो आप कम पैसे से भी बिजनेस का स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये मिसकंसेप्शन लोगों के दिमाग में है कि आपको बिजनेस रन करने के लिए बहुत ज्यादा मनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये फॉल्स बिलीव है। थर्ड पॉइंट क्या है, a misconception we have is not only person having a big business and entrepreneur. कि लोगों के दिमाग में एक जिनके पास बड़ा बिजनेस होता है वही एंटरप्रेन्योर होता है, ऐसा नहीं है। छोटे बिजनेसमैन भी एंटरप्रेन्योर के फॉर्म में आते हैं। जैसे कि अभी हमने बात करी थी जफर की और प्रताप वेजिटेबल की, ठीक है, वेजिटेबल सेलर की। तो प्रताप वेजिटेबल सेलर है, बहुत बड़ा बिजनेस तो नहीं होगा उसका, बट वो भी एंटरप्रेन्योर है क्योंकि उसने कुछ क्रिएटिव और इनोवेटिव आइडियाज के साथ बिजनेस स्टार्ट किया और मनी मेक करना चालू किया। तो ये भी मिसकंसेप्शन है कि बड़े बिजनेस ही एंटरप्रेन्योर होते हैं, ऐसा नहीं है। छोटे बिजनेस भी उनमें जो काम कर रहे हैं, जो उनका स्टार्ट कर रहे हैं, वो भी एंटरप्रेन्योर होते हैं। तो ये एक मिसकंसेप्शन है। फोर्थ पॉइंट क्या है, misconception we have that entrepreneur are born and not made. कि लोगों को लगता है कि जो बिजनेस और एंटरप्रेन्योर होते हैं वो बॉर्न होते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है भाई, एंटरप्रेन्योर बॉर्न नहीं होते हैं, लोग यहां पे आके सेल्फ मेड बनते हैं। लोग अपने आइडियाज, क्रिएटिव आइडियाज को यूज करते हैं, बिजनेस स्टार्ट करते हैं, तब जाके वो एंटरप्रेन्योर बनते हैं। कोई भी ऐसा नहीं कि बॉर्न होते ही एंटरप्रेन्योर बन जाता है, उसके अंदर वो सारे फंक्शन, सारे क्वालिटीज आ जाते हैं, नहीं, लोग आके सीखते हैं, यहाँ पे काम करते हैं, तब जाके वो एंटरप्रेन्योर बनते हैं। तो entrepreneur they are made, they are self made, ठीक है, वो बॉर्न नहीं होते कि बॉर्न वो सारी क्वालिटीज लेके आते हैं।
तो ये मिसकंसेप्शंस है, ये एग्जाम्स के अंदर पूछा जा सकता है कि what is the, what are the misconceptions about the entrepreneurship, तो आपको ये रिमेंबर रखने हैं, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। चलिए अब आगे चलते हैं। अब क्या है entrepreneurship as a career option. बिल्कुल आज के टाइम पे जो एंटरप्रेन्योर है वो करियर ऑप्शन के टाइप पे देखा जा रहा है। बहुत सारे लोग एंटरप्रेन्योरशिप को करियर ऑप्शन के थ्रू देख रहे हैं। बहुत लोग नौकरी करते हैं, बहुत लोग जॉब्स करते हैं, बट कुछ लोग बिजनेस स्टार्टअप्स की ओर जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आज का एरा है। A career is a line of work that person takes for life. बिल्कुल सही है कि करियर क्या है भाई, कि आपको किस में काम करना है, किस चीज में काम करना है। तो लोग आजकल करियर एंटरप्रेन्योरशिप को एज अ करियर ऑप्शन भी देख रहे हैं। There are two ways person can earn living. बिल्कुल यहां पे दो तरीके हैं कि लोग काम करने के, कि कैसे, एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, एक वेज एम्प्लॉयमेंट। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का मतलब अपना खुद का काम, और वेज एम्प्लॉयमेंट मतलब आप किसी के लिए काम कर रहे हैं, किसी के लिए काम कर रहे हैं, आपको उससे सैलरी मिल रही है। वेज एम्प्लॉयमेंट का मतलब आप किसी के लिए काम कर रहे हैं, आप उसके लिए सैलरी मिल रही है। और डॉक्टर, एग्जाम्पल से समझते हैं, और doctor who works for a hospital is a wage employ person. बिल्कुल एक डॉक्टर है, मान लीजिए मैं डॉक्टर हूं, ठीक है, मैं किसी का हॉस्पिटल के लिए काम कर रहा हूं तो मैं मुझे सैलरी मिलेगी, मैं एक वेज एम्प्लॉय हूं। बट वही डॉक्टर अगर अपना क्लिनिक खोलता है या अपना बिजनेस रन करता है तो उसको हम बोल सकते हैं वो एंटरप्रेन्योर है, वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर रहा है। The same doctor has their own clinic और ही और she as a self employment person. बिल्कुल कि वो डॉक्टर अगर किसी हॉस्पिटल के लिए वर्क कर रहा है तो वो वेज एम्प्लॉय माना जाएगा, और कोई जो अपने लिए वर्क कर रहा है, जो अपने क्लिनिक के लिए काम कर रहा है, वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर रहा है, ठीक है। और self employed person running a business to satisfy a need by trying new ideas in an entrepreneur. तो वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो करते हैं, जो रन करते हैं बिजनेस को और नए आइडियाज के साथ, ठीक है, सेटिस्फाई करते हैं कस्टमर की नीड्स को, उनको हम एंटरप्रेन्योर बोलते हैं। तो एंटरप्रेन्योर्स के पास हमेशा क्रिएटिव और न्यू आइडियाज होते हैं। तो आजकल एंटरप्रेन्योरशिप भी करियर ऑप्शन लोग देख रहे हैं, लोगों के पास आइडियाज हैं, लोग उस आइडियाज को ला रहे हैं और पिच कर रहे हैं और पैसे बना रहे हैं। क्लियर है? बहुत ही सिंपल टॉपिक है। नाउ अब जब कोई भी एंटरप्रेन्योर बनता है, ठीक है, यहां पे हेडिंग क्या लिखी है, a person who becomes an entrepreneur goes through a career process, this process is follows. जब कोई भी एंटरप्रेन्योर बनता है तो उसको करियर स्टेज होती है, वो कुछ प्रोसेस के थ्रू निकलता है। ऐसा नहीं कि आपने आज बिजनेस चालू किया तो आपने डायरेक्टली आप एंटरप्रेन्योर बन गए या आपने पैसा बना लिया, ऐसा नहीं। कुछ स्टेजेस होती है, कुछ प्रोसेस होते हैं एंटरप्रेन्योर बनने की। वो प्रोसेस क्या है? तीन प्रोसेस है, एंटर, सर्वाइव और ग्रो, ठीक है, ये तीन प्रोसेस है। सबसे पहले क्या है डिस्कस करते हैं, चलिए बात करते हैं। When an entrepreneur is starting they are just entering the make market to business. जब आपके पास कोई आइडिया आता है तो तब आप उस आइडियाज को थ्रू बिजनेस करते हो और तब आप मार्केट में न्यू एंटर करते हो बिजनेस करने के लिए। तो सबसे पहली स्टेज क्या है, इस प्रोसेस से एंटर कर रहे हो आप मार्केट के अंदर बिजनेस करने के लिए। For example, Sanjana starting a small grocery store in locality. Sanjana ने एक बिजनेस स्टार्ट किया, छोटा सा लोकेलिटी, मतलब एक ग्रोसरी शॉप स्टार्ट करी अपनी लोकेलिटी के अंदर, एक छोटी सी ग्रोसरी शॉप अपनी लोकेलिटी के अंदर। तो वो अब क्या कर गई, वो एंटर कर गई बिजनेस की मार्केट में, वो मार्केट में एंटर कर गई है बिजनेस करने के लिए। तो ये पहली स्टेज आ गई। दूसरी क्या है, survive. There are many entrepreneurs in the market, the entrepreneurs has to remain in a competitive market. बिल्कुल भाई देखिए, संजना ने ग्रोसरी शॉप खोली तो उस मार्केट में बहुत सारी ग्रोसरी शॉप्स होंगी, तो कंपटीशन होगा ही होगा, ठीक है। तो अब उस कंपटीशन के अंदर संजना को सर्वाइव करना है, क्योंकि उस एरिया के अंदर हो सकता है मल्टीपल ग्रोसरी शॉप्स हो, तो कंपटीशन में एंटर कर गए हो तो आप वहां पे सर्वाइव भी करना है, ठीक है। तो देर आर मार्केट में बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स हैं जो कि काम कर रहे हैं, आपको उस कंपटीशन के अंदर सर्वाइव करना है। तो आप दूसरी स्टेज में आ गए सर्वाइव, जहां पे आपको अपने बिजनेस को सर्वाइव कराना है। For example, there are many other grocery stores in the area yet, बहुत सारी ग्रोसरी स्टोर्स होंगी मार्केट में, बिल्कुल ये तो सिंपल सी बात है। Sanjana store survives the competition and does well, she also expand the store to the more floors. Sanjana ने क्या किया, वो मार्केट के अंदर सर्वाइव कर गई और उसका जो स्टोर था वो अच्छा काम करने लगा। तो एंटर कर गई मार्केट के अंदर, अब सर्वाइव भी कर गई। अब क्या कर गई, सर्वाइव भी कर गई, कंपटीशन में फिट भी हो गई, ठीक है। तो अब संजना का जो बिजनेस है वो अच्छे से रन करने लगा, कंपटीशन होने लगा लोगों के बीच में। नाउ थर्ड स्टेज, अब ग्रो करने की बारी है, अब उसका बिजनेस ग्रो होगा, क्योंकि भाई वो एंटर कर गई थी, सर्वाइव भी कर गई, अब बारी है उसके बिजनेस को ग्रो करने की। Once the business is stable and entrepreneur thinks about the expanding the his or her business. जब आपका बिजनेस स्टेबल हो जाएगा तो आप सोचोगे क्या कि अब मेरा बिजनेस स्टेबल हो गया, अब चलो इसको एक्सपेंड करते हैं, मल्टीपल जगह पे एक्सपेंड करते हैं अपने बिजनेस को, ठीक है, मल्टीपल प्लेसेस पे एक्सपेंड करते हैं। तो अब थर्ड स्टेज ग्रो करने की बारी। अब जब एक्सपेंड करोगे हर चीज को, बिजनेस को, तो आप ग्रो करोगे, ज्यादा प्रॉफिट बनाओगे, ज्यादा प्रोडक्ट सेल करोगे मार्केट के अंदर। For example, after five years Sanjana has opened a change of four more groceries in store in the same city. तो भाई पांच साल के बाद अब वो ग्रो करना चालू है। पांच साल के अंदर उसने अपने सिटी के अंदर चार ग्रोसरी स्टोर खोले, चार ग्रोसरी स्टोर ओपन कर दिए। In the next two year she plans to expand to other cities. उसने सोचा कि अब वो और एक्सपेंड करेगी, अदर सिटीज में जाएगी। तो ये तीन स्टेज थी। तो आपको ये तीन स्टेज क्लियर होंगी कि सबसे पहले एंटर करते हैं मार्केट के अंदर, फिर मार्केट में कंपटीशन होता है तो वहां पे सर्वाइव भी करना है। जब कंपटीशन से निकल के सर्वाइव कर जाते हैं, ठीक है, जब आप कंपटीशन में बिल्कुल फिट हो जाते हैं, सर्वाइव कर चुके होते हैं, फिर आपकी बारी आती है बिजनेस को ग्रो करने की और बिजनेस को एक्सपेंड करने की। तो ये प्रोसेस के थ्रू एंटरप्रेन्योर बनते हैं, करियर बनता है एंटरप्रेन्योर का, ठीक है, क्लियर। तो I think ये क्लियर होगा आपको। हाँ, तो भाई कुछ एंटरप्रेन्योर्स के नाम हैं हमारे पास, आप जानते भी होंगे कि इन्होंने कुछ ऐसा किया है कि जिससे कि सोसाइटी की सोच नए आइडियाज के साथ आए थे ये। इन्होंने बिजनेस बनाया, लोगों के बीच में नाम बनाया, लोगों को वर्क दिया, जॉब्स क्रिएट करी, ठीक है। और ये सारी क्वालिटीज जो हमने अभी तक फंक्शंस पढ़े वो सब इन एंटरप्रेन्योर्स के अंदर है। आप इन कुछ लोगों को जानते भी होंगे, जैसे सचिन बंसल, बनी बंसल, बिनी बंसल, फ्लिपकार्ट डॉट कॉम, ये उनके फाउंडर हैं। उन्होंने सोचा कि हम क्यों ना एक ऑनलाइन वेबसाइट बनाते हैं जिसके थ्रू हम ई कॉमर्स को बढ़ावा देते हैं, मतलब ऑनलाइन बिजनेस को बढ़ावा देते हैं। पेटीएम, विजय शंकर, ठीक है, इन्होंने इतना अच्छा आइडिया बनाया, पेटीएम बैंक बनाया, ठीक है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को बढ़ावा दिया, तो कुछ सोसाइटी में बहुत सारी चीजें सॉल्व करी। अब तो हमें बैंक जाने की जरूरत नहीं होती। क्लियर। भाविश अग्रवाल, ओला, ओला आप सबने यूज की होगी, ठीक है। भाविश अग्रवाल, इन्होंने ओला कंपनी के फाउंडर हैं ये। इन्होंने लोगों की कितनी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व करी एक छोटे से आइडिया के थ्रू, ठीक है, कि सोचा कि भाई कुछ ऐसा करते हैं कि लोगों तक हम अपने व्हीकल लेके पहुंचते हैं और लोगों को सर्विस देते हैं कैब की। तो ये सारे एंटरप्रेन्योर्स हैं, इन्होंने कुछ न्यू क्रिएटिव आइडियाज के थ्रू समाज, सोसाइटी को बदला और प्रॉफिट बनाया और लोगों के लिए जॉब क्रिएट करी। और वो जो क्वालिटीज और वो फंक्शंस हमने पढ़े वो इन सब के अंदर हैं, वो इस सब के अंदर है, तभी ये मार्केट में ग्रो कर गए, इन्होंने अपना नाम कमाया, लोग आज इनको जानते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी यूनिट 4 Entrepreneurial Skills. तो ये स्किल्स हमने जो पढ़ी एंटरप्रेन्योर के अंदर, तो बहुत ही important exam point of view से, तो आपको ये सारी चीजें याद रखनी है स्टूडेंट्स, ठीक है। इस यूनिट से 3 से 4 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे आपके यूनिट में, तो I think ये क्लियर होगा आपको, ठीक है। तो अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो भाई लाइक सब्सक्राइब करते रहना, ठीक है। अगली क्लास में इसके क्वेश्चंस आ जाएंगे आपके पास, Entrepreneurial Skills के जो हमारी यूनिट है इससे आपके क्वेश्चंस आ जाएंगे, ठीक है, क्लियर है। चलिए, <clears throat> तो अगर क्लास पसंद आती है तो बच्चों लाइक जरूर करो, सब्सक्राइब कर दो, और आपको IT 402 की ऐसी क्लासेस doubtnut में मिलती रहेंगी। बिल्कुल पूरी प्लेलिस्ट आपके लिए क्रिएट कर दी जाएगी वहां पे IT 402 की, जिससे कि आपके एग्जाम्स की प्रिपरेशन, जो बोर्ड के एग्जाम है, आप उसमें अच्छे से प्रिपेयर कर पाओ। तो अगली क्लास में मिलेंगे Entrepreneurial Skills के क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए।